गुड मॉर्णिंग इस्टों हैं एजियां पब्लिक स्कूल इंग्लिश मीडियम क्लास 6 मैठ्स एक्सराइज फिप सी पेज नम्बर 75 एक्सराइज फिप सी में है कनवर्ट दा फॉलॉइंग डेशिमल इंटू दा फ्रेक्शन इन दा लोएस्ट फॉर्म हमें क्या करना है लोएस्ट फॉर्म में इनको कनवर्ट करना है तो हमने क्या क्या हमारे पास जो नम्बर थी फर्स 0.05 ठीक हमने इनका डेशिमल अट आया तो अपॉन में 100 आ जाएगा तो फाइव अपॉन हंडिट फाइव से कट हो रही तो फाइव बन जा फाइव और फाइ जासेक्स 027 जा 14 यह 500 टांस 305 307 अपॉन 500 देखो यह कोई और नमबर से कट हो रही अगर यह और कोई नमबर से कट हो रही तो कट कर दो नहीं हो रही है तो यह हमारा सेंप्लेस्ट फॉर्म हो जाएगा अब क्या था कनवर्ट था फॉलेंग डेसिमल एजे मिक्स फ्रैक्श में कनवर्ट करना था देखो हमारे पास नमबर थी 9.5 तो यह जो 9.5 यह मिलके बना होता है 9 और 1.5 से टहीं है 0.5 से मिलके बना होता है तो बस यह 9 तो हमारी होल नमबर हो गई और यह decimal है इसी को हमें कनवर्ट करना है तो हमने ऐसे किए Speaking of my अपॉंट टू ठीक है यही होता है 16 अपॉंट 25 है तो इसका मतलिब क्या 16 में 0.25 एड हुआ होगा ठीक है 16 प्लस 0.25 अपॉंट में डेसिमल हटाया 100 आ गया 25 बन जा 25 25 फो जा 100 आ गया तो यह 16 बन भाई 4 ठीक है क्योंट नमबर थाड़ है क्या रहा है कोणवर्ट दाफॉलिंग स्रैक्चन इन्टू डा डेसिमल decimal में हमें convert करना है तो 4 upon 5 इसमें भी simple 5 से जैसे हम divide करने जाएंगे तो 5 4 तो divide होगा नहीं तो हमने point लगा के 0 add कर दिया तो 5 8 जा 40 होता है ठीक है तो 0.8 answer आगया हमारा ऐसी 3 upon 4 था तो हमने 4 से divide करने गया पहले 3 को ठीक है point 3 में तो divide होगा नहीं तो हमने point लगा के 0 लगा दिया आप है 4 7 जा टॉंट 8 तो reminder रह गया फिर point जो लगा था उसके लिए 0 all लगा लिए हमने तो 4 5 जा टॉंटे हो गया ठीक है तो 0.75 अब exercise आपकी 5 सी complete है